वहीं मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने मेरठ के सांसद विधायकों के साथ बैठक की। बैठक में विकास कार्यों, अफसरों की कार्यशैली पर चर्चा हुई। बैठक के बाद गाजियाबाद लोनी से विधायक NANDKISHOR GURJAR ने कहा कि अफसरों की मनमानी पर रोक लगनी चाहिए। सपा की मानसिकता वाले अफसर नपेंगे। बेईमान अफसर पर निगरानी शुरू हो चुकी है। जनता को BJP से जो भी उम्मीदें हैं उसे पूरा करना होगा। तहसील और थानों पर भी ध्यान देने की आवश्यकता बताई। अब हम दो हज़ार सत्ताईस के लिए तैयारी कर रहे हैं, NANDKISHOR GURJAR कहते नजर आए।
में तमाम अलग अलग विषयों पर चर्चा हुई। हमारे साथ विधायक NANDKISHOR GURJAR हैं। आज मुख्यमंत्री से आपकी मुलाकात हुई, क्या कुछ कहा?
नहीं, कहना नहीं तो पूछा गया सबसे। ये आ, समीक्षा बैठक थी। अब जो लोकसभा का जो रिजल्ट आया है उसमें जो जीती हुई सीट है वो भी और हारी हुई वो भी, वो एक सामान्य प्रक्रिया होता ही है। तो इस आ, लगातार पहले दूसरे मंडलों की थी, आज मेरठ मंडल की थी। तो मेरठ मंडल की बैठक में जहां हम लोग जीते हैं, कितना मार्जिन बढ़ा है, कहीं घटा भी है, तो जो घटा उसको ठीक कैसे करना है दो हज़ार सत्ताईस के लिए, अपने आप को कैसे तैयार करना, तो तमाम चीज़ें सामान्य प्रक्रिया होती हैं। तो उसमें सभी मान्य विधायक, मान्य सांसदों ने अपने क्षेत्र की जो विकास की जो हैं ज़रूरतें हैं, लोगों को जो समस्याएं हैं, उन सबको भी रखा है। बैठक में हुआ है। हमें उम्मीद है कि इस बैठक के बाद, क्योंकि चुनाव भी है और माननीय मुख्यमंत्री जी गंभीर हैं, तो उस पर काफ़ी हद तक काम होगा।
ऐसी भी कोई चर्चा है कि आप अगर शिकायत करेंगे तो उसका प्रमाण भी देना होगा?
नहीं नहीं, देखिए, ये सब पता नहीं कहाँ से मीडिया वाले चलाते हैं। विधायक का प्रोटोकॉल चीफ सेक्रेटरी से बड़ा होता है, वो जनता के द्वारा चुना जाता है। लोकतंत्र में जनता जनार्दन है, भगवान है, और जिसको जनता जनार्दन ने चुन दिया और वो बड़ा प्रोटोकॉल होने के बाद अगर वो ये सबूत लेके घूमेगा कि किसी के पीछे कैमरा लगाएगा, रिकॉर्डिंग करेगा, तो ये कोई अच्छी बात नहीं है। माननीय मुख्यमंत्री जी ने जो कहा है सबूत के लिए, वो इसलिए कहा है जो samajwadi party की मानसिकता के अधिकारी हैं, उनके द्वारा ऑबलाइज किए गए हैं, मलाईदार पोस्टों पर रहे या उन्होंने गलत तरीके से भर्ती कराया, वो अधिकारी जो कहीं ना कहीं जो BJP के कार्यकर्ता हैं या बीजे जो पार्टी के लोग हैं, माननीय मंत्री, माननीय विधायक हैं, उनकी बात को अनसुनी करके ऊपर गलत तरीके से भेजते हैं और उनकी इमेज खराब करने का काम करते हैं, तो अगर प्रमाण होगा तो उनको जेल भेजने में आसानी होगी। इसलिए वो प्रमाण तो उसके लिए जरूरी है। लेकिन माननीय विधायक ने अगर कहा कि अधिकारी ठीक नहीं है, भ्रष्ट है, जनता के लोग आते हैं उनकी बात को सुनता नहीं है, या किसी फाइल को लटका के रखता है लंबे समय तक, एक समय सीमा जो तय समय सीमा उसमें काम नहीं करता है, तो पर्याप्त है कि उसके खिलाफ कार्रवाई हो। तो क्या विधायक किसी के पीछे पीछे घूमेंगे कैमरा लेके, सबूत लेके ये सबूत मिल रहा है जी, तो जनता काम करेंगे या कि पत्रकारिता करेंगे? ये काम तो आपका कि सबूत दो, उस पर कार्रवाई होगी, होती है। जब मीडिया के लोग दिखाते हैं कि बेईमान है तो जेल भी जाते हैं लोग। अब देखिए, मैं कहा सुधार की गुंजाइश है ना, कोई samajwadi party की सरकार तो है नहीं कि सुनी नहीं जाएगी। तहसीलदार और एसडीएम को पोस्ट कर दिया कि लूट करके देंगे आप और इसी से सरकार चलेगी, ये मुख्यमंत्री तक पैसा जाएगा। ये तो पता ही है कि सरकार, ये जीरो टॉलरेंस की सरकार है। पार्टी के तमाम नेता, हमारे मंत्री, विधायक, आज तक कोई एक रुपये का भ्रष्टाचार का आरोप नहीं लगा पाया। अधिकारी ही गिरफ्तार हो रहे हैं सरकार में। तो जो अधिकारी गड़बड़ हैं उनके लिए दिक्कत है, लेकिन ईमानदार अधिकारी भी हैं और उन ईमानदार अधिकारियों को कहीं ना कहीं परेशान भी किया जाता है, उनको आगे नहीं आने दिया जाता है। तो सब चीज़ों की समीक्षा चली रही है बड़े लेवल पे और निश्चित तौर पर सुधार होगा। और 2027 को लेकर के माननीय मुख्यमंत्री जी ने बहुत जो कार्यकर्ताओं को आज टिप्स दिए हैं, तो उसके बाद लगता है कि काफ़ी सुधार होगा।
धन्यवाद बात करने के लिए।